स्री शिवाय नमस्तु व्यशाग मास की शिवरात्री बहुती खास है इस दिन के जाने वाला कोई भी उपाय अशफल नहीं होता है व्यशाग माहा की शिवरात्री वाले दिन अगर कोई वेक्ती दल समर्पित करके आ रहा है और उसका मात दर्शन करने से ही आपकी मनों कमना पूरी हो जाती है तो इतना बड़ा दिन है ऐसे में गुरुजी दोरा बताएगे कुछ नहीं हो पाएँ आप जरूर कीजिएगा चली वीडियो शुरुबात करते हैं स्वाकते मौधिति ओफिशल चेनल पर और हाँ लास वीडियो में जो प्रशन पूछा गया था उसका सही जो उत्तर है वो है कुबरिश्र दाम सीहोर में इस्ति थे जिन लोगों ने जल्दी कमेंट करके उत्तर दिया है उनके नाम इस प्रकार है साथ में आज का प्रशन है कि गुरू जी पंडी जी पदी मिश्रा जीत की कितने पूत्र है एक की दो कमेंट करके जरूर बताईएगा पहला उपाय धर्म प्राप्ति रोग मुक्ति जल्दी भिवा के लिए शिवरात्री के दिन वेशाक की शिवरात्री के दिन सुभा आठ से ग्यारा के बीच में इस उपाय को आपको करना है क्या करेंगे देखे वेशाक की शिवरात्री के दिन आपको लेना है एक तामे के लोटे में जल और उसके अंदर एक बेल पत्री आपको डुबाना है डालना है ठीक है तामे के लोटे में जल लेंगे वह जल होना चाहिए आपके ही घर के मट्की का या मट्के का जी हाँ मट्टी के पात्र का जल होना चाहिए वह तो मिट्टी के पात्र का जल लेंगे उस जल में आपको एक बेलपत्री डुबाना है डुबाने के बाद उस बेलपत्री को निकालना है और अपने पास रखना है और जल लेकर आपको मंदित जाना है पर किसी कारणवस आपके पास बेलपत्री नहा मिले तो मंदिर में चड़ी हुई बेलपत्री को भी उठा कर धो कर आप जल में डुबा सकते हैं और डुबाने के बाद उस बेलपत्री को निकाल सकते हैं इस उपाय को सुबा आठ से ग्यारा के बीच में करना है इस जल को महा देव को अगर आप विवा के लिए समर्पित कर रहे हो तो जल को जेल कर आश्मन नहीं करेंगे केवल विवा की कामना करके उस लेक लोटे जल को सिबलिंग के उपर समर्पित कर देंगे पर अगर यहाँ उपाय अगर आप रोग मुक्ति के लिए कर रहे हो तो जल समर्पित करने के बाद जल को जेलना जेलते कहां से चासे जल बेके जाता है सिदेहाद की हतेली में जल जेल लेना तामे के लोटे में डाल लेना और फिर उस जल का आश्मन मा अश्चुक्षूंद् के लिए इस उपाय को करोगे जल समर्पित करने के बाद जल को जेल कर लाओगे और जेले वे जल को पूरे घर के अंदर उस जल का छिटकाव छिटन करना है यह ध्यान रखेगा इस उपाय को तीन मनुकामना के लिके जाता है पर जल जेलना का भी इस बात का ध्यान रखेग दूसरा उपाय, प्रशूती शिव महापुरान कथा में गुरुजी ने एकदम नया उपाय बता है, यहाँ उपाय वैसात के महने में सिफरात्री को, प्रदोश को, अस्टमी, पड़े संबर की तब आप कर सकते हो, यहाँ उपाय संतान प्राप्ति के लिए एकदम नया उपा गुरुजी ने कहा है, वैशाक के महने में आपको दो लोटे जल लेना है, जी हाँ, पर दो लोटे जल में एक लोटा तामे का होगा, और एक जो होगा, वो माटी का बरतन होगा, यही माटी का कलश होगा, सीधे हाथ में पकड़ेंगे माटी का कलश, और उल्टे हाथ में प वहाँ नाम है दक्ष प्रचापती जी हाँ पहला नाम है दक्ष प्रतापती जूसरा नाम है प्रशुती वो तिसरा नाम है विर्णी विर्णी का एक नाम आशकती भी होता है आप विर्णी बोल सकते हो तो क्या कlying लेंगे दक्ष्परतापति दूसरा नाम लेंगे आप प्रशुती तिसरा नाम लेंगे विर्णी तिनों नाम लेकर दोनों लोटे का जल आपको वटकेश्वर महादेव पर समर्पित करना है जल समर्पित करने के बाद पती और पतनी दोनों उस जल को जेल कर उस जल का आश्मन अगर वट प्रश के नीचे कर लेते हैं तो संतान की प्राप्ति उन्हें हो ही जाती है अगर काफ़ी समय से प्राप्ति नहीं हो रही है तो विशाक के मेने में इस उपाय को जरूर कीजेगा और हाँ इस वीडियो को उन लोगों को जरूर सेल कीजेगा जिने शंतान सुख नहीं मिल पार है वह यह उपाय करेंगे उन्हें संतान सुख अवश्यमिल जाएगा तिसरा उपाय धन प्राप्ति के लिए धन की बहुत कमी है वहुत परिशान हो गए हो पेशा कही न कहीं से नहीं आ रहा है कहीं जगा नोकरीव करके देख लिया पर भी आवक उती नहीं आ पारे जितने खड़शे है तो आप इस उपाय को कीजिएगा क्या करेंगे आपको लेना एक समी पत्र और उस समी पत्र को आपको हल्दी में डुबाना है जी हाँ समी पत्र को हल्दी में डुबा लेना और इस डुबे वे हल्दी आले समी पत्र को ठीक रात्री नो से दस के बीच में जी हाँ रात्री नो से दस के बीच में शिवरात्री के यदि सीलिंग के उपर एक समर्पित कर देते हैं तो आपके घर में कभी भी धन्गी कमी नहीं होती है तो यहां बहुत सरल उपा है कि वहले एक समीपत्र हल्दी में डुबा कर समर्पित करना है माहत्यों को अब अब वश किजेगा श्री शिवाए नमस्तुब्यम्